नमश्कार और पीज जोतिश में आपका स्वागती में हूँ संधिया आए नज़र डालते हैं आज के राशीपल और पंचान पर अश्याड शुक्ल पक्षत इथी द्वादशी राट के 8 बचकर 45 मिनट तक ततपश्चात त्रयोदशी नक्षत्र जेश्टा राट 3 बचकर 25 मिनट तक ततपश्चात मूल योग शुक्ल प्राताहा 6 बचकर 13 मिनट तक सूर्य करकराशी में वराजमान रहेंगे चंद्र धनू वराजमान रहेंगे बात करे अभी जीत मोहरत की तो दोपर 12 बचे से 12 पचपन तक एस समय आप कोई भी शुबकारिय प्रारम करेंगे और निर्वेगन संपन होगा बात करें अशुब समय की तो रहु काल दिन के 2 बचकर 10 मिनट से तो दिन के 3 बचकर 15 मिनट तक एस समय ना करे, नहीं तो आपके कारियों में दिखते और कटना यहां आ सकती है, हो सकता है आपका कारिया, सफल न हो इसलिए इस समय को ताले शुब समय का इंतिजार करे दिशा शूल पूर, जोतिशी परामश के लिए समपर करे, रगुनात प्रसाच श्वास्त्री जी से, मोबाइल नमबर 9453 55511 पर रातरी 10 बचे से 12 बचे तक निशुल, आईए जानती हैं आज का समपून राशिफल, सबसे पहले बात करेंगे में श्वास्त्री के जातकों की मेश राशि के जातक आज बिगरते बिगरते कारी बन जाएंगे, चिंता करना उचित नहीं, समय दोपर के बाद आपके अनुकूल आ जाएगा, अपने भेदों को गुपत रखो, पष्टिम दिशा की यत्रा रद रखो, जीवन साती से विवाद ना करें, व्रश्व राश आपके आत्मविश्वास में व्रधी होगी, मितुनडाशी, आज जादा पैसा लगा कर कुछ खरीदना चाह रहे हो, तो फलाल अपना इरादा बदल दो, नहीं तो आपका पैसा कहीं फस सकता है, क्रोध पर नियंतरन रखने के आवश्वत्ता समझे, कारिय बिगरते बिग लंबी यात्र करने का प्रयास ना करें, सीहराशी, आज का दिन आपके लिए महत्रपूर्ण कहा जा सकता है, सोच हुए कारियों में अधिक मात्र में सफलता मिलेगी, बिगड़े हुए कारिय बनते हुए नजर आएंगे, वहन खरीदना एहत कर नहीं होगा, पतनी अत्वा प्रेमिका की वज़े से कुछ परिश्वान होना पर सकता है, कन्याराशी, आज प्रतिक कारियों सोच समझ कर करें, किसी के बहकावे में आकर कहीं जादा धन न लगाएं क्यूंकि आज आपका धन फसने का योग बना हुआ है, तो पून साफधानी बनाए रखे, आज लंबी यात्र करने का इरादा हो, तो फलाल यात्रा टाल दे, बहतर होगा, पश्वों से पूरी तरह साफधानी बनाए रखे, वह भरे हुए जल में सोच समझ कर प्रवेश करें, धन रखे, आज किसी अधिकारी वर्ग से भिड़ना आपके लिए परिश्वानी का कार यह हो सकते हैं, अपना परिवार के साथ आज आपको श्रहेंगे, लोहा खरीदना आपके लिए फायदे मन साबित होगा, कुम बराशे, आज आपको लोहा खरीदना महेंगा पढ़ सकता है, पूजा पाठ धार्मिकारी में रूची रखे, दिन बहतर होगा, लंबी यात्रा से परहेज करे, धार्मिकारी में रूची रखे, जानते हैं आखरी और अंतेम मीन राश्वी के बारे में, आज अपने क्रोथ पर पूरी थरह से नियंत्रन रखे, लोहा खरीदने का इरादा हो तो बदल दे बहतर होगा, लंबी यात्रा से परहेज करे, और क्रोथ पर निय इस पर प्रत्ति एक दिन व्रात्री 10 से 11 बजे तक वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं